हमें तो खुशी होती है कि इतना अच्छा काम हो गया है, अभी कॉरिडोर बनेगा और इतना रास्ता साफ हो जाएगा और अभी भक्तजन जितने भी आएंगे बांके बिहारी देखने का और अच्छी तरह से।
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। Banke Bihari mandir को लेकर के Allahabad High Court ने बड़ा फैसला सुनाया है। अब वहां पर kashi vishwanath मंदिर की तरह ही भव्य कॉरिडोर बनेगा। Allahabad High Court ने वृंदावन स्थित Banke Bihari mandir में दर्शन को सुलभ बनाने के लिए राज्य सरकार की प्रस्तावित कॉरिडोर निर्माण योजना को अमल में लाने की मंजूरी दे दी है। लेकिन कोर्ट ने साथ में ये साफ कर दिया है कि किसी भी सूरत में मंदिर के फंड का उपयोग इसके लिए नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि मंदिर के खाते में इस समय दो सौ बासठ करोड़ रुपए से अधिक जमा है और राज्य सरकार उसको यूज करना चाहती थी, जिसके लिए कोर्ट ने इजाज़त नहीं दी है। आपको बता दें कि एक बहुत बड़ा वर्ग है जो कॉरिडोर बनाए जाने के राज्य सरकार की योजना का विरोध कर रहा है और वही इस मामले को लेकर के उच्च न्यायालय में पहुंचा था। याचिकाकर्ता अब सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाएंगे। हाईकोर्ट के फैसले से नाखुश याचियों ने एक सप्ताह के भीतर इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाने का फैसला किया है। ठाकुर Banke Bihari mandir पर कॉरिडोर को लेकर वृंदावन निवासी सामाजिक कार्यकर्ता मधुमंगल शुक्ला ने भी याचिका डाली थी। इसमें वृंदावन के पुराने स्वरूप के नष्ट हो जाने की चिंता जाहिर करते हुए ब्रज की संस्कृति को खत्म न करने की मांग रखी गई थी। हाईकोर्ट ने कॉरिडोर निर्माण के लिए राज्य सरकार को वो हर कदम उठाने की छूट दे दी है जिसे वो जरूरी समझती है। इसमें अतिक्रमण हटाया जाना भी शामिल है। मुख्य न्यायमूर्ति प्रीतिंकर दिवाकर एवं न्यायमूर्ति आशुतोष श्रीवास्तव की खंडपीठ ने अनंत शर्मा की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए ये आदेश दिया है। अनंत शर्मा ने जनहित याचिका दाखिल कर कोर्ट के समक्ष Banke Bihari mandir में बड़ी संख्या में आने वाले दर्शनार्थियों से हो रही असुविधा का मुद्दा उठाया था। कोर्ट को बताया गया कि Banke Bihari mandir में प्रतिदिन औसतन 40 से पचास हजार लोग दर्शन के लिए आते हैं। छुट्टियां और विशेष पर्व पर यह संख्या 1.5 लाख तक पहुंच जाती है। मंदिर में जाने वाले रास्ते बेहद सकरे हैं और इतनी बड़ी संख्या में लोगों की भीड़ संभालने की उसकी क्षमता नहीं है। साथ ही मार्ग में बहुत सारी दुकानें हैं जिनसे और समस्या पैदा होती है। इसके अलावा लोगों का सामान चोरी होने और भीड़ में दबकर श्रद्धालुओं के घायल व मौत की भी घटनाएं होती रहती है। लिहाजा यहाँ पर कॉरिडोर बनना चाहिए। राज्य सरकार की ओर से इस मामले में विस्तृत प्रस्ताव दिया गया। बताया गया कि किस तरीके से वो दीर्घकालिक व अल्पकालिक योजना पर काम करना चाहती है। इसके लिए हाई कोर्ट ने इजाज़त दे दी है। उधर गोस्वामी समाज जो Banke Bihari mandir में पुजारी का काम करता है, उसका कहना है कि मंदिर के फंड में हस्तक्षेप कर सरकार मंदिर का प्रबंध अपने हाथ में लेना चाहती थी, जिसकी इजाज़त कतई नहीं दी जानी चाहिए।
गोस्वामी समाज की इस बात को हाई कोर्ट ने मान लिया और कहा कि पैसा छूने का राज्य सरकार को अधिकार है ही नहीं। कोर्ट ने यह भी साफ कर दिया कि कॉरिडोर निर्माण के दौरान दर्शन की वैकल्पिक व्यवस्था की जाए। कोर्ट ने मंदिर के वर्तमान प्रबंध और इससे जुड़े सभी पक्षों को यह सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि दर्शन में किसी प्रकार की रुकावट न आए। जिला प्रशासन न्यायालय के आदेश का कड़ाई से पालन कराए। इस आदेश का किसी भी प्रकार से उल्लंघन होने पर न्यायालय को सूचित किया जाए। उधर वहां से सांसद है hema malini, इस पर खुशी जताई है। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
बिहारी कॉरिडोर जो है उसके रास्ता साफ हो गया, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
रास्ता साफ हो गया तो क्या कहना है, हमें तो खुशी होती है कि इतना अच्छा काम हो गया है। अभी कॉरिडोर बनेगा और इतना रास्ता साफ हो जाएगा और अभी भक्तजन जितने भी आएंगे बांके बिहारी देखने का और अच्छी तरह से कंफर्टेबली एक दर्शन हो सकता है और बहुत सुंदर भी होगा, बहुत खूबसूरत होगा। और जिसको कुछ ऐसा सोच रही थी उनका क्या होगा, सबका अच्छा ही होगा, सबका भला होगा इसमें।
तो आप मानते हैं पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा वही
पर्यटन का तो वैसे भी बढ़ावा मिल रहा है क्योंकि बहुत सारे श्रद्धालु आते रहते हैं हमारे मथुरा में, तो ये कॉरिडोर बनने की वजह से और भी अच्छा होगा।
क्या कुछ?
कह रही है कि कॉरिडोर बन जाने से बहुत अच्छा हो जाएगा, इसकी ज़रूरत थी। राज्य सरकार तो काफ़ी दिनों से प्रयासरत थी। हाल के दिनों में आपने देखा होगा कि जो भी इस तरीके के धार्मिक केंद्र हैं, चाहे kashi vishwanath हो या ujjain mahakal की नगरी, वहाँ पर भी इसी तरह की दिक्कत थी, वहाँ भी कॉरिडोर बना, kashi vishwanath में कॉरिडोर बना और अब बारी है Banke Bihari corridor की। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.